स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। एक, द्वारका। दो, जोशीमठ। तीन, श्रृंगेरी। उपर्युक्त में से कितने मठों की स्थापना Adi Shankaracharya ने की थी? ए, केवल एक, बी, केवल दो, सी, सभी तीन, डी, इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, सभी तीन। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। शंकराचार्य शंकर के मार्ग के शिक्षक एक धार्मिक उपाधि है, जिसका उपयोग चार प्रमुख मठों या पीठों के प्रमुखों द्वारा किया जाता है। इनके बारे में माना जाता है कि इन्हें Adi Shankaracharya लगभग 788 ईस्वी से 820 ईस्वी द्वारा स्थापित किया गया था। परंपरा के अनुसार वे धार्मिक शिक्षक हैं, जो स्वयं Adi Shankaracharya तक जाने वाले शिक्षकों की एक पंक्ति से संबंधित हैं। हालांकि चौदहवीं शताब्दी ईस्वी से पहले इसके बारे में ऐतिहासिक साक्ष्य दुर्लभ हैं। ये चार मठ द्वारका गुजरात, जोशीमठ उत्तराखंड, पुरी ओडिशा एवं श्रृंगेरी कर्नाटक में हैं। अतः तीनों विकल्प सही हैं, अतः विकल्प सी सही है। वे धार्मिक तीर्थ स्थलों, मंदिरों, पुस्तकालयों और आवासों के रूप में कार्य करते हैं। वे शंकर की परंपरा को संरक्षित और प्रचारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। प्रश्न है, यह नदी नेपाल हिमालय में धौलागिरी और माउंट एवरेस्ट के बीच से निकलती है और मध्य नेपाल को अप्रवाहित करती है। त्रिशूल गंगा इसकी एक धारा है। उपर्युक्त विशेषताएं किस नदी को संदर्भित करती है? A Kosi, B Gandak, C Ghaghara, D Mahananda. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी गंडक। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। उपर्युक्त विशेषताएं गंडक नदी से संबंधित हैं। यह त्रिशूल गंगा और काली गंडक नामक दो धाराओं से मिलकर बनती है। यह नेपाल में धौलागिरी और माउंट एवरेस्ट के बीच निकलती है और मध्य नेपाल को अपवाहित करती है। यह चंपारण में गंगा के मैदान में प्रवेश करती है और सोनपुर में गंगा नदी में मिलती है। अगला प्रश्न है, भारतमाला परियोजना का शुभारंभ किस वर्ष किया गया था? ए वर्ष 2012, बी वर्ष 2013, सी वर्ष 2014 या डी वर्ष 2015। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी वर्ष 2015। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। इसकी शुरुआत वर्ष 2015 में केंद्र सरकार ने की थी। यह सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के तहत शुरू किया गया एक व्यापक कार्यक्रम है। भारतमाला परियोजना के चरण एक के तहत पाँच वर्षों में वर्ष 2017 से 2020 तक पाँच लाख पैंतीस हजार करोड़ रुपए के अनुमानित परिव्यय पर चौंतीस हजार आठ सौ किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्गों के कार्यान्वयन को मंजूरी दी गई है।
अगला प्रश्न है, दिल्ली का वह प्रथम सुल्तान कौन था जिसने नियमित सिक्के जारी किए तथा दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित किया? A Nasiruddin Mahmud, B Qutubuddin Aibak, C Iltutmish, D Balban. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी Iltutmish. चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। Iltutmish 1210 से 1236 ने भारत में सल्तनत काल में सर्वप्रथम शुद्ध अरबी सिक्के चलाए थे। सल्तनत युग के दो महत्वपूर्ण सिक्के चांदी का टंका 175 ग्रेन और तांबे का जीतल Iltutmish ने आरंभ किए तथा सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखवाने की परंपरा शुरू की। बारह ईस्वी में Iltutmish को बगदाद के खलीफा में खिलअत का प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ए, राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया अर्धन्यायिक है। बी, संसद के दोनों सदनों के नामांकित सदस्य जिन्होंने राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लिया था, राष्ट्रपति के महाभियोग में भाग नहीं ले सकते हैं। सी, राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली एवं पुदुचेरी केंद्र शासित राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य जिन्होंने राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लिया था, महाभियोग में भाग ले सकते हैं। डी, राष्ट्रपति पर जिस सदन द्वारा महाभियोग का आरोप लगाया गया है, उन आरोपों पर सदन के दो तिहाई सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए और राष्ट्रपति को चौदह दिन का नोटिस लिखित रूप में देना चाहिए। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया अर्धन्यायिक है। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। उपर्युक्त में से कथन बी, सी और डी सही नहीं है। कथन बी के संबंध में राष्ट्रपति के महाभियोग में संसद के दोनों सदनों के नामांकित सदस्य भाग लेते हैं। कथन सी के संबंध में राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली व पुदुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य महाभियोग में भाग नहीं लेते हैं। कथन डी के संबंध में राष्ट्रपति पर जिस सदन द्वारा आरोप लगाया गया है, उस आरोप पर सदन के एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए और राष्ट्रपति को चौदह दिन का नोटिस देना चाहिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन Balban से संबंधित नहीं है? ए, उसने फारसी त्योहार नौरोज की शुरुआत की। बी, उसने इक्तादारी व्यवस्था की शुरुआत की। सी, उसने सिजदा और पाबोस की शुरुआत की। डी, उसने बंगाल के विद्रोह का दमन किया। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, उसने इक्तादारी व्यवस्था की शुरुआत की। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। इक्तादारी व्यवस्था की शुरुआत Iltutmish ने की थी, अतः कथन बी गलत है।
जबकि अन्य कथन Balban के संदर्भ में सही है। उल्लेखनीय है कि नासिरुद्दीन महमूद ने Balban को उलूग खां की उपाधि दी। ध्यातव्य है कि Balban ने राजस्व के सिद्धांत का स्वरूप फारस की परंपरा से ग्रहण किया और राजा को नियाबत खुदाई यानी ईश्वर का प्रतिनिधि बताया। साथ ही Balban ने Iltutmish द्वारा गठित तुर्कान ए चहलगानी को समाप्त कर दिया। Balban के काल में एकमात्र विद्रोह बारह सौ उनासी ईस्वी में बंगाल के सूबेदार तुगरिल खान ने किया था, जिसका दमन Balban ने किया। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री शहरी निकाय स्वामित्व योजना निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? A Rajasthan, B Madhya Pradesh, C Bihar, D Haryana. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी हरियाणा। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में हरियाणा के मुख्य सचिव संजीव कौशल ने अधिकारियों को मुख्यमंत्री शहरी निकाय स्वामित्व योजना के तहत आवेदनों पर तेजी से कार्रवाई करने और सरकारी जमीन पर बनी दुकानों एवं घरों को 20 वर्ष के लिए स्वामित्व अधिकार देने का निर्देश दिया। यह विभागों, बोर्डों, नगर निगमों, नगर परिषदों और नगर पालिकाओं के स्वामित्व वाली भूमि पर लागू होता है। चलिए अब जानते हैं मुख्यमंत्री शहरी निकाय स्वामित्व योजना। इसे राज्य में 20 वर्षों से अधिक समय से किराए या पट्टे पर चल रही नगर पालिकाओं की वाणिज्यिक भूमि का स्वामित्व देने के लिए डिजाइन किया गया है। इस योजना के तहत जो व्यक्ति किराए या पट्टे के माध्यम से 20 वर्षों से भूमि पर कब्जा कर रहे हैं, उन्हें कलेक्टर दर के 80% तक भुगतान पर स्वामित्व अधिकार दिया जा रहा है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, जबकि प्रधानमंत्री राष्ट्रपति की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। दो, मंत्री प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। तीन, संविधान की दूसरी अनुसूची के तहत राष्ट्रपति मंत्री को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल एक और दो, सी एक, दो और तीन, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर एक में उपबंध है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर करेंगे। अनुच्छेद पचहत्तर दो में उपबंध है कि मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे, न कि प्रधानमंत्री के। अनुच्छेद पचहत्तर चार में उपबंध है कि राष्ट्रपति संविधान की तीसरी अनुसूची के तहत मंत्री को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे। अगला प्रश्न है, मकर संक्रांति को गुजरात में किस नाम से जाना जाता है? ए उत्तरायण, A Uttarayan, B Lohri, C Bhogali Bihu, D Pongal. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए उत्तरायण। चलिए अब देखते हैं इसके विश्लेषण को। मकर संक्रांति सूर्य के मकर राशि में प्रवेश को दर्शाती है, क्योंकि यह अपने आकाशीय पथ पर यात्रा करता है। गुजरात में इसे उत्तरायण के नाम से भी जाना जाता है। राजस्थान में फसल उत्सव को उत्तरायण के नाम से जाना जाता है। बिहार में इसे मकर संक्रांति के नाम से जाना जाता है। वहीं असम में इसे माघ बिहू के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ने से पहले बता दें कि दृष्टि आईएएस के RAS foundation course live online पर 25 जनवरी तक 40% का डिस्काउंट है। इस कोर्स पर ईएमआई की सुविधा भी उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। 2 सितंबर 1946 में गठित कांग्रेस की अंतरिम सरकार में नेहरू को कौन सा पद प्रदान किया गया? ए प्रधानमंत्री, बी उप प्रधानमंत्री, सी उपराष्ट्रपति, डी राष्ट्रपति। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।